हेलो फ्रेंड्स आज की कहानी की शुरुआत में सबसे पहले हम हमारी हिरोईन डू शाउसू को देखते हैं जो एक यंग जर्नलिस्ट है यह लड़की एकदम बिंदास और जिद्धी भी है सुबह सुबह जब डू शाउसू गहरी नींद में सो रही होती है तब ही उसके फोन की घंटी बज़ती है फिर उसकी दोस्त जू सिकी ने उसे उठाया और बोला दू शाउसू उठो तुम्हारे बॉस मिस्टर मो का फॉन आया है बॉस का नाम सुनते ही डू शाउसू तुरंत उठ जाती है क्योंकि उसे याद आता है कि आज उसे यान जिंग जिंग का इंट इंग जिंग का इंटर्व्यू नहीं ले पाई तो मैं तुम्हें नौकरी से निकाल दूँगा। ये सुनकर डूश आउसू घबरा गई और सूपर वूमन की स्पीड में तैयार होने लगी। अब कहानी में एंटरी होती है हमारे दो और हैंडसम कैरेक्टर्स की बोले तो हमारे हीरो की ले यूजेंग और शाओ जनरॉंग ले यूजेंग एक बिजनसमेन और एकदम डिसिप्लिंड मेहनती और खुद को साबित करने में कोई कसर नहीं छोड़ता। सुबह सुबह उठत है और अपने काम पर लग जाता है लेकिन उसकी लाइफ में प्यार की कमी है वो हमेशा कुछ न कुछ सोचता रहता और अपने कामों में डूबा रहता और यहीं उसकी पहचान है शाओ जनरॉंग ये लड़का थोड़ा मस्त मॉला टाइप है मजाकिया हंसमुख और साइकल पर था दोनों बातचीत कर रहे थे शाओ जनरॉंग ने ले यूजंग से पूछा कि क्या वो रोज सुबह इतनी जल्दी उठता है जिसके जवाब में ले यूजंग ने कहा कि क्या उसने कभी सुबह 4 बजे का सूरज देखा है वो कहता है कि वो हर दिन सुबह 4 बज किया और डिफेंसिव स्टांस में था लेकिन वो हार गया क्योंकि वो ज्यादा जल्दी कर गया बाद में ले यूजंग ने पूछा कि क्या शाओ जनरॉंग को उसकी माने फिर से ब्लाइंड डेट पर भेजा था शाओ जनरॉंग ने हां कहा और बताया कि जब वो लड़की से मिला तो उसने सीधा शादी और सर्टिफिकेट की बात की कि कब हम शादी कर रहे हैं और सर्टिफिकेट कब बनवाएंगे फिर ले यूजंग ने मजाक में कहा कि शाओ जनरॉंग की पसंद बहुत उंची है पता नहीं किस से प्यार होगा तुम्हें फिर ले यूजंग बोला ऐसा इसलिए है क्योंकि तुम बहुत आकरशक डॉक्टर हो पर शाओ जनरॉंग ने जवाब दिया मजाक उडाना बंद करो मेरा उसके बाद दोनों अपने अपने कामों के लिए रेडी होते हैं यार दोनों क्या मस्त दिखते हैं फिर हम देखते हैं कि डू शाओ सू बोला दोनों ने अपनी दोस्त जू सिकी से कहा कि वो उसे एरपोर्ट ले जाए जंग जिंग जिंग भी एरपोर्ट से निकल रही थी और वो खुश थी जब उसे पता चला कि ले यू जिंग भी आ रहा है डू शाओ सू समय पर एरपोर्ट पहुंच गई जहां की दी कि अगर इंटरव्यू नहीं मिला तो वो इस्तीफा दे देगा डू शाओसू ने वादा किया कि वो इंटरव्यू लेकर ही आएगी और मिस्टर मो को अच्छी खबर सुनाएगी फिर डू शाओसू ने कैमरा उठाया और एमप्लॉई चैनल की तरफ दोड़ गई ले ले यूजेंग को डू शाओसू की आवाज सुनकर एक लड़की याद आ गई जिसे उसने एक बार बारिश में बचाया था और वो सोचने लगा कि कहीं ये वही लड़की तो नहीं है डू शाओसू पार्किंग लॉट पहुँची जहां उसने देखा कि जंग जिंग पहले का जगड़ा याद आ गया उस समय शाओजन रॉंग ने आकर उसे तसलिए पहुँची जहां उसने पिता को अस्पताल के बिस्तर पर लेटे देखा उसके जहन में उनका पहले का जगड़ा याद आ गया उस समय शाओजन रॉंग ने आकर उसे तसलिए दी कि उसके पिता अब ठीक हैं फिर असिस्टेंट ने बताया कि जंग जिंग जिंग का एक्सिडेंट हो गया है और शाओजन रॉंग को भी डायरेक्टर ने बुलाया फिर हम देखते हैं कि अस्पताल में जंग जिंग जिं थोड़ी देर पहले डूर शाओजन ने जंग जिंग जिंग की कार का पीछा किया था जिसकी वजह से इंडायरेक्टली एक्सिडेंट हुआ था मिस्टर मो गुस्से में फोन रख देता है और उससे कहता है कि वो जंग जिंग जिंग का इंटरव्यू लेकर आए बोर्ड आफ डायरेक्टर्स भी चिंतित थे क्योंकि जंग जिंग जिंग के एक्सिडेंट की वजह से मॉन्स्टर स्लेयर मुवी की शूटिंग डिले हो गई थी ले यूजेंग समय पर पहुँच गया और बताया कि वो यूतियन के सभी कामों की जिम्मेदारी लेगा और कहा कि मॉवी मॉन्स्टर स्लेयर जरूर बनेगी लेकिन हिरोईन को बदलना पड़ेगा मिस्टर जी ने इस फैसले से असहमती जताई लेकिन ले यूजेंग ने उसे एक फाइल दी फाइल देखते ही मिस्टर जी ने रिजाइन कर दिया और लेई यूजेंग ने उसका रिजाइन स्वीकार कर लिया लेई यूजेंग ने ये तै किया कि वो अपने पिता के बिजनिस यूतियन को संभालेगा और आगे बढ़ाएगा दू शाउसू एक नूडल शॉप गई और देखा कि सामने शाउ जनरॉंग नूडल्स खा रहा था उसे देखकर उसने भी वही ओर्डर किया क्योंकि वो नूडल्स देखकर उसके मुह में पानी आ रहा था शाओ जनरॉंग ने भी डू शाउसू को देखा और उसके बिखरे हुए चेहरे को देखकर थोड़ा हैरान हो गया मिस्टर मो लगातार डू शाउसू को जंग जिंग जिंग का इंटरव्यू लेने के लिए प्रेशराइज कर रहा था डू शाउसू ने दो बाउल नूडल्स ऑन अर्डर किये लेकिन उसने थोड़ा सा खाकर ही नूडल्स छोड़ दिये वो वापस चल पड़ी और रास्ते में उसे अपना फोन नहीं मिला वो इसे शौप में ही भूल आई थी फिर जैसे ही वो वापस मुडने लगी उसकी टकराव शाउजनरॉंग से हो गई शाउजनरॉंग ने उसका फोन वापस करने के लिए दिया फिर कुछ कदम चलने के बाद एक गाड़ी ने डू शाउजनरॉंग ने उसे बचा लिया दोनों ने एक दूसरे की आँखों में देखा और शाउजनरॉंग ने कहा कि डू शाउजनरॉंग का अपना ध्यान रखना चाहिए उधर अस्पताल में रिपोर्टर्स मौका देखकर तस्वीर लेने का इंतजार कर रहे थे रिपोर्टर बी ने अपने सहयोगियों को गुमराह किया कि इंस्पेक्टर आ गया है और फिर उसने डू शाउसू को बताया कि जंग जिंग जिंग आईसीउ में नहीं है उसे तीसरी मंजिल पर शिफ्ट किया गया है डू शाउसू को शक हुआ कि रिपोर्टर बी का इरादा ठीक नहीं है रिपोर्टर बी ने कहा कि वो उसकी मदद करने आया है ले यू जेंग ने स्लैशिंग मॉंस्टर्स फिल्म के लिए नई हीरोईन की तलाश शुरू कर दी उसने अपनी एक्स गर्फ्राइंड को शू यू कॉन्टेक्ट करने के लिए बोला जो उससे मिलना चाहती थी ले यू जेंग ने इस बात को मंजूर कर लिया कमपेटिटर कमपनी को ले यू जेंग के हीरोईन बदलने के बारे में पता चला और उन्होंने यू तियन को एक मुश्किल प्रोजेक्ट देने का फैसला किया ताकि वे उन्हें मुसीबत में डाल सकें डू शाउसू ने जंग जिंग जिंग के वार्ड में घुसने की कोशिश नहीं छोड़ी वह तीसरे मंजिल पर चढ़कर खिड़की से तस्वीर लेने लगी तब ही शाउजनरॉंग वहां आया और तस्वीर उसकी खींची गई डू शाउसू ने उसे देखा और सोचा कि वह पहले से भी ज्यादा हैंडसम लग रहा है एक पल के लिए वह खो गई थी शाउजनरॉंग ने उसे देखा और जब वह गिरने वाली थी तो उसने उसे बचा लिया जब शाव जनरॉंग ने डू शावसू को खिड़की से बचाया तब दोनों एक दूसरे पर गिर गए फिर शाव जनरॉंग ने पूछा तुम यहां क्या कर रही हो जल्दी मेरे उपर से उतरो डू शावसू उसके उपर गिर गई थी और फिर वह जल्दी से उठकर शाव जनरॉंग के उपर बैठ गई यह देख एक नर्स जो वहीं पास में थी गलत फहमी में पढ़ गई कि यह लोग क्या कर रहे हैं और उदास होकर वहां से चली गई शाव जनरॉंग को लगा कि डू शावसू की नियत ठीक नहीं है तो उसने उससे सवाल करना शुरू किया कि वह कौन है और वहां क्या कर रही है डू शावसू ने अपना सच बताया कि वह एक रिपोर्टर है जो जंग जिंग जिंग का इंटरवयू लेना चाहती है उसने शाव जनरॉंग से दया की भीक मांगी और कहा कि वह सिर्फ एक तस्वीर लेना चाहती है लेकिन शाव जनरॉंग ने मना कर दिया और कहे कि वह मरीज की प्राइवेसी को तोड नहीं सकता डू शाव सू ने शाव जनरॉंग को धमकाया कि अगर उसने उसे शूट करने नहीं दिया वह वह किसी तरीके से उसे फंसाएगी डू शाव सू ने इस बार अपना प्लैन बदला और शाव जनरॉंग को समझाने लगी कि उसे सिर्फ एक तस्वीर लेनी है और वह जल्द ही वापस चली जाएगी शाव जनरॉंग ने उसे एक मौका दिया लेकिन उसने उसे सकती से देखा और निगरानी की डू शाव सू एक बड़े दिल्चस्पी के साथ शाव जनरॉंग के पास जाती है और एक तरह से उसे वार्निंग देने की कोशिश करती है कि अगन उसने उसकी बात नहीं मानी तो उसकी रेपुटेशन को नुकसान पहुँच सकता है वो बोलती है मैं सब को बता दूँगी कि तुम मेरे बॉइफरेंड हो लेकिन शाव जनरॉंग उसकी एक बात भी नहीं मानी और मजबूर होकर डू शाव सू को पीछे हटना पड़ता है यहां शाव जनरॉंग और ले यूजेंग के बीच फैंसिंग का मुकाबला होता है जो की पांच मिनट का होता है हालां की दोनों यह मुकाबला हार जाते हैं मुकाबले के बाद ले यूजेंग शाओ जनरॉंग को कहता है कि जंग जिंग जिंग की चोट का सबसे अच्छा इलाज होना चाहिए और वह इसका खर्चा खुद उठाएगा फिल्म की शूटिंग शुरू होने वाली है और कंपनी के शेयर होल्डर इस पर ध्यान दे रहे हैं इसलिए ले यूजेंग हिरोईन को बदलने का फैसला करता है और शाओ जनरॉंग बोलता है कि भाई ये तो बहुत रिस्की है लेकिन फिभी में तुम्हारे साथ हूँ अगल जनकी डू शाओ सू बाहर से दिखाती है कि वह सिर्फ उसकी जान बचाने के लिए शुक्रिया अदा कर रही है इसलिए उसके लिए कॉफी लेकर आई है लेकिन यह सब वह जंग जिंग जिंग के काम के लिए कर रही होती है लेकिन शाओ जनरॉंग उसका ओफर ठुकरा दे फैनलू ले यूजेंग से मिलने आती है ले यूजेंग उसे कहता है कि वह काम खत्म होने के बाद उसके साथ समय बिताएगा ले यूजेंग जान बूजकर अपने काम में लगा रहता है जिससे फैनलू इंतजार करते करते ठक जाती है और ले यूजेंग से कहती है कि वह पहल चार में एक साथ सफर करते हुए बात करते हैं शाव जनरोंग कहता है कि डू शावसू बहुत खुश लग रही थी ले यूजенग पहले ही समझ चुका था कि शाव जनरोंग डू शावसू से प्यार करने लगा है शाव जनरोंग इस बात से काफी घबराया हुआ है और उसने यह बात पूरी तरह से नकार दी और बोलता है नहीं भाई ऐसा नहीं है हम बस अभी अभी मिले हैं इस पर ले युजेंग कहता है कि वह लड़की बहुत खुश किस्मत है वह ये भी कहता है कि अगर वह लड़की अच्छी नहीं हुई तो मैं तुमको नहीं करने दूंगा पहल करते हुए उसे हेलो कहती है शाओ जनरॉंग थोड़ा जिजगता है और वहां से जाने की सोचता है लेकिन डू शाओ सू हंसते हुए कहती है कि उसे सबसे ज्यादा खुशी तब होती है जब वह हैंडसम लड़कों को देखती है प्रेजिडेंट मो का फोन आता है और वह डू शाओ सू को बताता है कि फिल्म की हीरोईन को बदलने का फैसला किया गया है वह डू शाओ सू से कहता है कि वह जंग जिंग जिंग से संपर्क करे और उसका इंटर्व्यू लेकर सच जानने की कोशिश करे इसी दोरान नरसे हडबड़ी में बाहर की तरफ भागती ह उन्हें पता चलता है कि एक बस का एकसिडेंट हो गया है जिसमें कई बच्चे घायल हो गए है शाओ जनरॉंग एक बच्ची की जाच करता है जिसे आंतरिक छोटें आई हैं और जिसे आरेच नेगिटिव एबी बलड की जरूरत है यह सुनकर डू शाओ सू तुरंत आगे डू शाओ सू कहती है कि वह काम में बिजी थी इसलिए नहीं खापाई इसके बाद शाओ जनरॉंग उसके लिए तले हुए बन लेकर आता है खाते खाते तले हुए बन का टुकड़ा डू शाओ सू के होटों पर लग जाता है शाओ जनरॉंग उसे साफ करने की कोशिश करत लेकिन डू शाउसू जल्दी से हट जाती है शाउजन रॉंग खुशी से उसे खाते हुए देखता है और मुस्कुराता है डू शाउसू शाउजन रॉंग को बताती है कि अगर उसने उस दिन एरपोर्ट पर जंग जिंग जिंग का पीछा नहीं किया होता तो उसका जंग जिंग जिंग ने अस्पताल में पत्रकारों को बुलाया और जैसे ही उसके बॉडिगार्ड सो गए वह अस्पताल से बाहर भाग गई डू शाउसू जब जंग जिंग जिंग के कमरे में पहुँचती है तो उसे वहां कोई दिखाई नहीं देता उसी समय शाउजन र जिल पर पहुँचते हैं वे देखते हैं कि फायर ट्रक और पब्लिक सिक्योरिटी ब्यूरो भी पहुँच चुके हैं नीचे रिपोर्टर तस्वीरें लेने की जल्दी में हैं और लेई यूजेंग को भी जानकारी मिलती है कि जंग जिंग जिंग इमारत से कूदने वाली लेकिन वह नहीं मानती अधीने दर पॉन की रिंगटों जंग जिंग जिंग का ध्यान खींच लेता है इस मौके का फाइदा उठा कर शाव जनरॉंग तेजी से आगे बढ़कर जंजिंग जिंग को रेलिंग के अंदर खीच लेता है लेकिन इसी दौरान शाव जनरॉंग खुद अपना संतुलन खो देता है और गिरने लगता है सौभाग्य से डू शाव सू उसे पकड़ लेती है लेकिन वह उसे खीचने के लिए उतनी मजबूत नहीं होती और दोनों छठी मंजिल से एर कुशन पर गिर जाते हैं फिर दोनों एर कुशन पर सुरक्षित रहते हैं और उन्हें कोई चोट नहीं आती रिपोर्टर तुरंत उनका इंटर्व्यू लेने के लिए दौडते हैं लेकिन शाव जनरॉंग डू शाव सू का हाथ पकड़ कर उसे वहां से भागने के लिए कहता है दोनों हाथ में हाथ डाले हॉस्पिटल से बाहर की और भागते हैं मीडिया की भीड को छोड़ते हुए शाव जनरॉंग डू शाव सू का फोन नंबर मांगता है ताकि उससे बात कर सके फिर डू शाव सू उसके हाथ में अपना नंबर लिखकर वहां से चली जाती है इसी बीच ले यूजेंग जल्दी से अस्पताल पहुँचता है तो वे क्या करते ले यूजेंग इस घटना को याद करते हुए बेहद गुसे में है जंग जिंग जिसे ले यूजेंग ने इन्वाइट किया था अगर उसकी वजह से शाव जनरॉंग को चोट लग जाती तो ले यूजेंग शाओ जनरों के परिवार का सामना कैसे करता वह शाओ जनरों को बताता है कि जंग जिंग जिंग का बिल्डिंग से कूदना सिर्फ एक दिखावा था एक शो था इसके बार डू शाओसू ने वाश रूम जाने का बहाना बनाया और थोड़ी देर के लिए वहाँ से चली गई और वाश रूम जाके खुद से बोलती है कि वो मैं इतनी नर्वस क्यू हूँ उसने ऐसा थोड़ी ना बोला है कि वो मुझे पसंद करता है डू शाओसू बातरूम से बाहर निकलती है और वह बेसबरी से ये फोटो शाओ जनरॉंग को दिखाना चाहती है शाओ जनरॉंग जैसे ही फोटो देखता है वह तुरंत ले यूजेंग को पहचान लेता है और डू शाओसू को समझाने की कोशिश करता है कि उसका शूयू से कोई संबंध नहीं है लेकिन डू शाओसू इस बात पर यकीन नहीं करती और इन दोनों के बीच के स्कैंडल को और गहराई से जानने का मन बना लेती है शाओ जनरॉंग उसे समझा नहीं पता है कि वो अब रिलेशनशिप में नहीं है खाने के बाद शाओ जनरॉंग डू शाओसू को उसके घर छोडने के लिए जाता है ठंड से बचने के लिए शाओ जनरॉंग उसके हाथों को उसकी जेब में डाल देता है ताकि वे गर्म रहें डू शाओसू के दिल में एक अजीब सा सुकून और खुशी होती है पिता लेई तिंग को देखने के लिए अस्पताल जाता है जो अभी भी बेहोश हैं लेई यूजेंग के दिल में बहुत सी भावनाएं उभर आती हैं बच्पन से वह हमेशा अपने पिता को एक कठोर और मेहनती इंसान के रूप में देखता आया है जो कभी हार नहीं मानते उसने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन वे ऐसे गिर जाएंगे आखिरकार लेई तिंग को होश आ जाता है और वह देखता है कि लेई यूजेंग उसके बिस्तर के पास बैठा हुआ है हालांकि लेई तिंग गुसे में उसे वहां से जाने के लिए कहता है लेई यूजेंग क कि उनके पिता और बेटे के बीच में माहौल ठीक नहीं लग रहा है वह जल्दी से लेई यूजेंग को वार्ड से बाहर ले जाता है ताकि स्थिती को शान्त किया जा सके फिर हम देखते हैं कि सुबह जल्दी डू शाउसू अखबार के आफिस में आती है और ध्यान से इसी बीच वह और उसके सहयोगी गलती से एक दूसरे से टकरा जाते हैं मिस्टर मो जो इस स्थिती से नाराज है डू शाउसू पर चिलाता है लेकिन डू शाउसू उसकी बातों को अनसुना करते हुए सीधे यूटियन ग्रूप के नीचे पहुँचती है जहां वह देखत है कि यन जिंग जिंग की बड़ी तस्वीर को हटा कर शू यू की तस्वीर लगाई जा रही है डू शाउसू सीधे यूटियन ग्रूप के अंदर घुस जाती है और रिसेप्शन पर काम करने वाले कर्मचारी से ले यूजेंग का पता पूछती है वह फिर ले यूजेंग की गाड़ी को सडक पर रोक देती है और यन जिंग जिंग के लिए जस्टिस की मांग करती है और ले यूजेंग को वो पिक दिखती है जो उसने चुपके से खीचा था तब ही असिस्टेंट ही कुन फेई जल्दी से आकर डू शाउसू को रोकने की कोशिश करता है डू शा उसका पीछा कर रही थी और उसे इंटरव्यू करने की कोशिश कर रही थी इसके बाद उसने यान जिंग जिंग का इंटरव्यू लेने के लिए खुद को एक नर्स के रूप में छुपाया जो सिर्फ इस मामले से नाम कमाने का प्रयास था ले यूजेंग की सच्चाई साम पर चल रही होती है और फोन की घंटी को सुन ही नहीं पाती धीरे धीरे डू शाउसू को होश आता है और तब ही उसे अपने सहयोगी का कॉल आता है जिससे पता चलता है कि मिस्टर मो ने चुपके से उसके कंप्यूटर से फोटोस निकाल ली है डू शाउसू ये सुनकर ब गूर्णे का उर्डर देता है, साथ ही वह साफ साफ कहता है कि वह किसी भी हालत में कोर्ट से बाहर समझhotा नहीं करेगा ही कुनफई जल्दी से डूछ आउसु का ढूंड निकालता है और ले उजेंग के फैसले के बारे में बताता है, वह शिकायत करता है कि डू शाउसु को ले यूजेंग को उकसाना नहीं चाहिए था डू शाउसु को बहुत गुस्सा आता है और वह ले यूजेंग के खिलाफ जाने का मन बना लेती है ही कुन्फेह को जब पता चलता है कि डू शाउसू यान जिंग जिंग के साथ हुए अन्याय के लिए लड़ रही थी तो वह उसे यान जिंग जिंग और शेली की साज़ेदारी के बारे में बताता है जिनमें उन्होंने अनुबंध के साथ छेड़ छाड़ करके पैसे कमाने की योजना बनाई थी यह सुनकर डू शाउसू को ऐसा लगता है जैसे उसकी आँखें खुल गई हों और उसे अब सब सच समझ आता जाता है डू शाउसू अस्पताल में यान जिंग जिंग से बात करने जाती है वह दर्वाजे के बाहर यान जिंग जिंग और उसकी सहायक की बातचीत सुन लेती है जिसमें वे लोग ले यूजेंग को जुकाने की कोशिश के बारे में बात कर रहे होते हैं यह सुनकर डू शाउसू इतनी गुसे में आ जाती है कि वह यान जिंग जिंग से बहस करने के लिए कमरे में घुस जाती है। लेकिन यान जिंग जिंग उस पर हस्ती है और फिर अपने सहायक के साथ दर्वाजा बंद करके वहां से चली जाती है। यन जिंग जिंग के व्यवहार से दूखी होकर डू शावसू लगभग बेहोश हो जाती है। सौभाग्य से शौजन रॉंग समय पर आकर उसे गले लगाता है और उसे सहारा देता है। इस घटना से तूट चुकी डू शावसू का एकसाइटमेंट खत्म हो जाता है और वह रिपोर्टर की जॉब छोड़ने का फैसला करती है। वह वास्तुकला में सनातक कर चुकी थी और एक डिजाइनर बनना चाहती थी। शावजन रॉंग उसे बॉईवन में नौकरी अपलाई करने के लिए बोलता है लेकिन डू शावसू सोचती है कि वह इसे कर पाएगी। अगली सुबह डू शावसू एक इस्तीफा रिपोर्ट लेकर प्रेजिडेंट मो के पास जाती है। प्रेजिडेंट मो उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन डू शावसू का मन पहले ही बन चुका होता है और वह आफिस छोड़ने का पक्का फैसला कर चुकी होती है। डू शावसू सड़क के किनारे एक जगह पर खड़ी होती है जहां वह लेई यूजेंग का इंतजार कर रही है। पुरी जानकारी के एक गलत फहमी पाल ली थी मुझे इसके लिए माफ कर दीजिए। ले यूजेंग उसकी बात सुनते हुए अपने चेहरे पर कोई भाव नहीं लाता। उसे लगता है कि शायद डूश याउसू मुकदमे से डर गई है इसलिए माफी मांग रही है। वह उससे ठंडे स्वर में कहता है क्या तुम इस डर से माफी मांग रही हो कि मैंने तुम्हारे खिलाफ कानूनी कारवाई करने का फैसला किया है। दूश याउसू थोड़ा घबराई हुई होती है लेकिन अपने आपको संभालते हुए कहती है नहीं मैं इस बात से परेशान थी कि यन जिंग जिंग ने मुझे बहका दिया था। दूश याउसू उसके इस व्यवहार से निराश होती है और वहीं खड़ी रह जाती है अपने दिल में भारीपन महसूस करती है और बहुत दुखी हो जाती है शाउजन रॉंग दूश याउसू के बारे में बहुत चिंता करता है। और वह उसे एक नई शुरुआत देने की कोशिश करता है। शाउजन रॉंग को वार्निंग देते हुए कहता है तुम्हें सतर्क रहना चाहिए शाउजन रॉंग तुम्हें नहीं पता कि डूश याउसू का असली मकसद क्या हो सकता है। वह शाउजन रॉंग की बात मान लेता है। और वह बिना इच्छा ही बॉईवन के निंग को डूश याउसू का रिज्यू में भेजने के लिए तयार हो जाता है। बॉईवन कमपनी के सीईओ मिस्टर निंग डूश याउसू के रिज्यू में और डिजाइन ड्राफ्ट को देख कर खुश हो जाते हैं। उन्हें डूश याउसू का डिजाइन उनको बहुत पसंद आता है जिससे वह उसकी काबिलियत पर भरोसा करने लगते हैं। डूश याउसू बॉईवन कमपनी में नर्वस होकर अंदर करती है। वह मिस्टर निंग के सामने खड़ी होती है जो उससे कुछ सवाल पूछते हैं और उसके डिजाइन ड्राफ्ट को ध्यान से देखते हैं। जिससे जवाब देती है। मुझे ये मौका देने के लिए धन्यवाद सर। मैं पूरी मेहनत के साथ इस काम को करूंगी इस बीच जांग फनलू यूतियन के कार्याले में ले यूजंग से मिलने आती है। लेकिन रास्ते में उसे रोका जाता है जिसकी वजह से उसकी अखों में गुस्सा और नाराजगी जलकती है लेकिन वह अपने गुस्से को छुपाते हुए भोली बनने की कोशिश करती है। लिन श्यंग यूएन ज्यंग फनलू को देखा और उसे देखकर मुस्कुराता है और उसे विनम्रता से उपर आने का इंविटेशन देता ले यूजंग को ज्यंग जिनने गोल्फ कोर्स पर मिलने के लिए बुलाया था। वहां ज्यंग जिनने ले यूजंग को एक प्रोजेक्ट के बारे में बताया जिसे वो बाहरी व्यक्ती को नहीं देना चाहते थे। उन्होंने बताया कि उन्होंने इस बारे में ले टिंग से भी बात की है और ले यूजेंग को यह प्रोजेक्ट पूरा करना होगा वहीं दूसरी और लाइन श्यंग यूवान बातरूम में गया जहां उसकी मुलाकात लाइन कियोंग से हुई जो एक सफाई कर्मी था लीन कियोंग ने उसे पहचान लिया और बात करने की कोशिश की ले लेकिन उसे कोई खास काम नहीं मिला उसने अपने सहकर्मियों की मदद की और कौफी खरी दी काम के बाद जब वह घर जा रही थी तो उसने देखा कि शाओ जन रॉंग नीचे उसका इंतजार कर रहा था शाओ जन रॉंग ने उसे अपने दोस्तों से मिलाने के लिए बुल ले यूजेंग उसका बॉस है ले यूजेंग ने डू शयाओ सू को सलाह दी कि वह शाओ जन का खयाल रखे डू शैू ने सोचा कि वह स्तीफा दे दे गी क्योंकि वह शाओ जन के साथ अपने रिष्टे को लेकर चिंतित थी लेकिन शाओ जन रॉंग ने उसे समझा लिया और डूशावसू ने अपनी योजना बदल दी। बाद में लेई यूजेंग ने सुना कि जॉंग फनलू कंपनी में हंगामा कर रही है तो उसने डूशावसू को मिलने के लिए बुलाया। दूशावसू लेई यूजेंग से मिलने आई और लेई यूजेंग ने उसे चेतावनी दी कि वह शाव जैनरोंग के भोलेपन का गलत फायदा ना उठाए। दूशावसू ने गुस्से में कहा कि वह और शाव जैनरोंग एक दूसरे से सच्चा प्यार करते हैं और वहां से चली गई शाओ काडशुआन जो कि शाओ जेनरोंग की माँ है उन्होंने लेई युजेंग से शाओ जेनरोंग के बारे में पूछा और जाना कि शाओ जेनरोंग की एक गर्लफरेंड है उसने शाओ जेनरोंग से अपनी गर्लफरेंड को घर लाने के लिए कहा शाओ ने देखा कि उनका परिवार बहुत अमीर है हालां कि शाव काईशुआन शाव जनरों की माँ बहुत ही दयालू और मिलनसार थी जिससे दूश याउसु को आराम महसूस हुआ शाव काईशुआन ने दूश याउसु से उसके पिता के बारे में पूछा और अपनी कहानी सुनाई कि वह और दूमाउ कार्ड कभी प्रेमी थे बाद में दूश याउसु नदी किनारे गई और अपने पिता को फोन किया उसके पिता ने शाओ जेनरोंग के साथ उसके रिष्टे के बारे में पूछा लेकिन उसने जूट बोला कि सब ठीक है और फोन काटने के बाद रोने लगी दुश्यावसू की जिंदगी में अब भी परेशानिया कम नहीं हो रही थी शाओ काईशूवान के साथ हुई मुलाकात के बाद उसे समझ आया कि शाओ जेनरोंग का परिवार उसके अतीद से जुड़ा हुआ है और ये सोच उसे परेशान करने लगी उधर लेई यूजेंग ने अपने काम के सिलसले में कुछ नए फैसले ली उसने लिन शियांग यूवान को एक जमीन पर ले जाकर दिखाया जिसे वो लोग डेवलप करना चाहते थे लेकिन वहां पहुँचकर लेई यूजेंग ने देखा कि जमीन पर खून के निशान है और बताया कि उनके पास इस प्रोजेक्ट के लिए सरकारी मंजूरी भी नहीं है ये बस एक धोखा है लेकिन लिन शियांग यूवान इस प्रोजेक्ट को लेई टिंग के लिए एक बड़ा नाम बनाने का मौका मान रहा था लेई यूजेंग ने उसकी बातों से सहमती नहीं जताई और सोच में पढ़ गया कि आगे क्या करना चाहिए इसी बीच शाओ जैनरॉंग ने दूशी आउसू को होटल में मिलने के लिए बुलाया था लेकिन तब ही अचानक शाओ काईशुआन का फोन आ गया जिसने उसे तुरंट मिलने के लिए बुलाया शाओ काईशुआन ने दूशी आउसू से कहा कि वह इस मुलाकात के बारे में किसी को ना बताए जब वे मिले तो शाओ काईशुआन ने दूशी आउसू से उसके पिता दूमाउकाई के बारे में पूछा और बताया कि वह और दुमावकाई एक समय एक दूसरे से प्यार करते थे उन्होंने शादी करने का भी वादा किया था लेकिन आखिरी वक्त पर दुमावकाई ने धोखा दे दिया और शाओ काईशुआन को अकेले जाना पड़ा ये सब सुनकर दुशी आउसु का मन बहुत दुहकी हो गई वह नदी के किनारे गई और अपने पिता को फोन किया उसके पिता ने शाओ जनरॉंग के साथ उसके रिष्टे के बारे में पूछा लेकिन दुशी आउसु ने जूट बोल कर कहा कि सब कुछ ठीक है फोन रखते ही वह अपने आउसु रोक नहीं पाई और रोने लगी रात बहुत बीट चुकी थी लेकिन शाओ जनरॉंग अभी भी डूश आउसु का इंतजार कर रहा था वह चिन्तित था क्योंकि ना तो उसका फॉन लग रहा था और ना ही वीचैट पर कोई जवाब मिल रहा था उसने कई बार फॉन मिलाने की कोशिश की लेकिन हर बार उसकी बेचैनी बढ़ती गई जैसे जैसे रात गहराती गई शाओ जनरॉंग की बेचैनी और भी बढ़ गई वह अपने मन में तरह तरह की चिन्ताओं से घिरा हुआ था कहीं कुछ अन्होनी तो नहीं हो गई दूसरी और डू शाओसू बहुत देर रात घर पहुँची उसके चहरे पर उदासी और थकान साफ जलक रही थी उसकी रूममेट जू सिकी ने देखा कि डू शाओसू के चहरे पर कुछ गड़बड है लेकिन उसने कुछ नहीं कहा वह जानती थी कि जब तक डू शाओसू खुद कुछ न बताए तब तक उसके मन की बात जान पाना मुश्किल है जू सिकी ने धीमी आवाज में पूछा तुम ठीक हो शाओसू लेकिन डू शाओसू ने कोई जवाब नहीं दिया वह सीधे अपने कमरे में गई और दर्वाजा बंद कर लिया दर्वाजे के बाहर जू सिकी चिंता में खड़ी रही लेकिन उसने सोचा कि शायद समय देने से डू शाओसू खुद बात करेगी वहीं शाओजन रॉंग जो डू शाओसू के घर के नीचे खड़ा था बेहत चिंतित था उसने जू सिकी को कॉल किया और पूछा कि क्या डू शाओसू घर पर है जू सिकी ने कहा कि वो सो चुकी है लेकिन उसने महसूस किया कि कुछ तो गड़बड है शाओ जनरॉंग को यह बात समझ नहीं आई उसने खुद देखा था कि डू शाउसू के मन में कुछ बड़ा चल रहा है उसके मन में एक अजीब सी बेचैनी थी जैसे कोई बड़ा संकट आने वाला हो सुबह होते ही शाओ जनरॉंग जल्दी उठ गया और सीधे डू शाउसू के कमपनी के नीचे पहुँच गया वह जानता था कि अगर उसे जवाब चाहिए तो उसे खुद उससे बात करनी होगी जैसे ही डू शाउसू कमपनी के दरवाजे से बाहर निकली शाओ जनरॉंग ने उसे रोका वह उसकी आँखों में सीधा देख रहा था उसकी आँखों में उम्मीद और चिंता दोनों जहलक रही थी तुम कल रात क्यों नहीं आई उसने पूछा डू शाउसू ने उसकी ओर देखा लेकिन उसकी आँखों में कोई जवाब नहीं था वह कुछ पल के लिए चुप रही और फिर बोली मैं नहीं आपाई वह जानती थी कि इससे उसकी चिंता कम नहीं होगी लेकिन उसने उसे ज्यादा कुछ नहीं बताया शाओ जन्रॉंग ने उसकी चुपी को समझने की कोशिश की उसने धीरे से उसका हाथ पकड़ा और कहा हम इस तरह नहीं छोड़ सकते शाओसू चलो कहीं बैठ कर बात करते हैं वह उसे जबरदस्ती कार में खीच कर बैठा दिया उसी समय ले यूजेंग अपनी कार से वहां से गुजर रहा था उसने शाओ जनरॉंग और डू शाओसू को कार में बैठते देखा लेकिन उसे समझ नहीं आया कि क्या हो रहा है उसे यह द्रिश्य अजीब लगा लेकिन उसने सोचा कि शायद यह उनका व्यक्तिगत मामला है और उसने अधिक ध्यान नहीं दिया शाओ जनरॉंग ने कार को आधे रास्ते पर रोग दिया और डू शाओसू से सीधे पूछा तुम सच में क्या चाहती हो शाओसू? तुमने मुझे क्यों छोड़ दिया? डू शाओसू उसकी आँखों में सीधा नहीं देख पाई उसने महसूस किया कि उसका दिल उसे जवाब देने के लिए मजबूर कर रहा है लेकिन उसके शब्दों में कोई साहस नहीं था उसने केवल उसे चुपचाब देखा और कहा यह सब नामुम्किन है शाओ जनरॉंग ने उसका चेहरा अपने हाथों में ले लिया और उसे चूम लिया जैसे वह उसे खोने के डर से उसे अपने पास रखने की कोशिश कर रहा हो उनका यह पल बहुत लंबा लगा मानो समय ठहर गया हो लेकिन इसी बीच ट्रैफिक पुलिस ने उनकी गाड़ी को गलत जगह पर पार्क किया हुआ देखकर वार्निंग दी डू शाओ सू और शाओ जनरॉंग ने यह सुना और जल्दी से गाड़ी से बाहर निकले डू शाओ सू की आँखों में आंसू आ गए उसने शाओ जनरॉंग से दूर होने की कोशिश की लेकिन वह उसे रोकता रहा आखिरकार उसने कहा हमारा रिष्टा यहां तक ही था जनरॉंग मैं अब और नहीं चल सकती शाओ जनरॉंग इस बात को स्वीकार नहीं कर पा रहा था उसने कहा तुम मुझे इस तरह कैसे छोड़ सकती हो क्या हमारे बीच कुछ भी नहीं था डूशावसु ने अपने आंसुओं को पोँचते हुए कहा मेरे पुराने प्रेमी ने मुझसे फिर से मिलने की कोशिश की है मैंने तुम से कभी प्यार नहीं किया तुम मेरे अकेले प क्यों हो रही हो लेकिन डूशावसु ने कुछ नहीं कहा वह सिर्फ उससे दूर जाने की कोशिश करती रही और आखिरकार उसने कहा हमें अलग होना ही होगा उसने खुद को उससे अलग कर लिया और भागते हुए दूर चली गई ट्रैफिक पुलिस शावजनरॉंग के पा की मीटिंग्स को रद्द कर दिया और शावजनरॉंग की तलाश में निकल पड़ा उसे वह जगह याद थी जहां वे बचपन में खेला करते थे इसलिए उसने वहां जाने का सोचा वह सही था शावजनरॉंग वहां एक पेड़ के नीचे बैठा हुआ था जैसे वह अपनी जिन्दगी के सबसे कठिन पल का सामना कर रहा हो शावजनरॉंग ने देखा कि ले यूजेंग उसकी ओर आ रहा है उसने कहा हम दोनों का रिष्टा अब खत्म हो गया है ले यूजेंग ने उसकी बात को गंभीरता से लिया और पूछा क्यों आखिर क्या हुआ बता कि मैं इस दर्द को कैसे सहपाऊंगा उसने फिर से तय किया कि वह यूनान में फ्री क्लीनिक के लिए जाएगा शायद वहां जाकर उसे कुछ सुकून मिल सके वहीं शाव का इश्वान जो शाव जनरॉंग का पिता था ने सुना कि उसके बेटे और डू शावसू के ब डू शावसू को गोल्फ कोर्स पर बुलाया और जबरदस्ती उससे पूछा तुमने शाव जनरॉंग से रिष्टा क्यों तोड़ा क्या तुम्हें अब उससे प्यार नहीं है डू शावसू ने कहा यह सब मेरे लिए बहुत मुश्किल है मैं अब उससे प्यार नहीं करती ले यूजेंग को इस बात पर गुसा आ गया उसने कहा तुमने उसे किसी और अमीर आदमी के लिए छोड़ दिया है ना तुम जैसे लोग प्यार के काबिल नहीं होते दू शावसू ने कहा तुम जो चाहो समझो लेकिन मैंने जो किया है उसमें मेरी मजबूरी थी उसने य यह कहते हुए अपनी नौकरी से इस्तीफा देने का निर्ने लिया ले यूजेंग ने उसे धमकाते हुए कहा अगर तुमने यह कमपनी छोड़ी तो तुम इस लाइन में कभी टिक नहीं पाओगी दू शावसू अपनी मर्जी के खिलाफ हास्पिटल आई थी और जैसे ही उसने हास्पिटल का माहौल महसूस किया उसके दिल में शाव जन्रॉंग के साथ बिताए पलों की यादें ताजा हो गई वो पल पल जब वे एक दूसरे के साथ थे जब उन्होंने साथ हंसी मजाग किया जब शाव जन्रॉंग ने उसकी हर मुश्किल में उसका साथ दिया ये सब यादें उसे घेरने लगी, उसकी आँखें भर आईं और वो इतनी दुखी हो गई कि शब्द भी गले में अटक गए, ये सब सोचते सोचते उसने फैसला कर लिया कि अब उसे इस्तीफा देना होगा, जू सीकी उसकी करीबी दोस्त ने देखा कि डू शाउसू कितनी परेशान है, उसने उसे बोला कि वो इतनी जल्दी कोई फैसला न ले, जू सीकी ने उसे शाउ काईशवान से जाकर बात करने और सच्चाई बताने के लिए कहा, ताकि शाउ जनरॉंग को भी सच का पता चल सके, लेकिन डू शाउसू का दिल कह रहा था कि वो शाउ जनरॉ को ऐसी सिचुएशन में न डाले जहां वो अपने भाई और अपने प्यार के बीच में फंस जाए, इस बीच लेटिंग अपनी चोट से उबर चुका था और घर लोट आया था, उसके भाई ले यूजेंग ने सोचा कि यूतियन छोड़ देना ही सबसे अच्छा होगा, ले लेटिंग ने ले यूजेंग को उतसाहित किया कि वो इस प्रोजेक्ट को हासिल करने की कोशिश करे ताकि वो अपने करियर में एक बड़ा नाम कमा सके, दुखी होकर डू शाउसू ने अकेले शराब पीने लगी, उसने सोचा कि शायद शराब उसकी दुख को कम कर देगी लेकिन वो और भी ज्यादा दुखी हो गई, उसने बहुत ज्यादा शराब पी ली और आखिरकार सड़क के किनारे बैठ कर रोने लगी, उसी वक्त ले यूजेंग वहां से गुजर रहा था, उसने डू शाउसू को इस हालत में देखा और उससे बोला कि वो जल्द से जल् शाउसूं में डूबी आखों से ले यूजेंग से कहा कि उसे अकेला छोड़ दे, वो एक टैक्सी बुलाई और वहां से चली गई, लेकिन इस हड़बडी में वो अपना बैग टैक्सी में ही भूल गई, कुछ देर बाद शाउजन रॉंग को टैक्सी ड्राइवर का फोन ड्राइवर ने बताया कि डू शाउसू का बैग उसकी टैक्सी में रह गया है, शाउजन रॉंग तुरंत उस बैग को लेकर डू शाउसू के पास पहुंचा, जब वो उसके घर के बाहर पहुंचा, तो उसने देखा कि डू शाउसू गुमसुम और उदास बैठी है, उसक कुछ नहीं कहा, क्योंकि वो जानता था कि कुछ दर्द ऐसे होते हैं जिन्हें शब्दों में नहीं बया किया जा सकता।